तो जैसे ही हमने एक्सरसाइज का Sum number 4 निकाला था, सेम डिट्टो कॉपी से हमने Sum number 5 को निकालना है। इसमें पूछ रहा है कि ये जो सीक्वेंस हमारे पास गिवन है इसमें कितने टर्म्स हैं, मतलब कितने इस पर मैथ के डिजिट जो है वो हैं इस सीक्वेंस में। तो हमें मालूम है ये ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, और इसमें कहीं ये आता है, वो पता कीजिए कि कौन से नंबर पर आता है। तो मतलब यही हमें फाइंड आउट करना है कि इसमें कितने नंबर्स हैं। अगर इसमें टोटल 20 हुए तो ये ए ट्वेंटी हो जाएगा, अगर इसमें टोटल 30 नंबर हुए तो इसमें ए थर्टी हो जाएगा। तो कुल मिला के हमने एन को ही निकालना है। तो सबसे पहले हम डी निकालेंगे। फॉर्मूला हमें मालूम ही है कि हम बार बार कर रहे हैं, A N is equal to A plus N minus one D, और डी निकालने का formula A two minus A one, मतलब 13 से माइनस करना है 7, तो हमारे पास कितना आ जाने का है 6। तो 13 minus seven is equal to six. D की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, 6 आ रही है। तो हमारे पास ए गिवन है, डी गिवन है, ए एन गिवन है, तो फॉर्मूले में हम पुट कर लेंगे। फॉर्मूले में तो फॉर्मूला हमारे पास क्या है, A N is equal to A plus N minus one D. D हमने अभी निकाला कितना, 6 यहाँ पर, और एन को हमें मालूम नहीं है, एन माइनस वन ऐसे ही। ए हमारे पास कितना है, 7 प्लस 7, और ए एन कितना है हमारे पास 205, मतलब लास्ट डिजिट होता है ना, ए एन हमारा क्या होता है, लास्ट डिजिट। ए एन क्या होता है, लास्ट डिजिट होता है, मतलब लास्ट टर्म होती है अपनी, लास्ट एलिमेंट। और ये हमारे पास कितना है, 205। तो ये जो 7 है मैं इधर शिफ्ट करता हूँ, माइनस हो जाएगा, माइनस सेवन, इधर क्या बचा, एन माइनस वन सिक्स, और इस 6 को मैं अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ, ये बन जाएगा सिक्स एन माइनस का 6, और ट्वेंटी से, अ, टू हंड्रेड फाइव से माइनस कर रहा हूँ 7, तो मेरे पास कितना बचेगा, 198। और ये जो माइनस का 6 है इधर शिफ्ट करता हूँ, प्लस का हो जाएगा, प्लस का 6, इधर क्या बचा सिक्स एन, इसमें ऐड किया तो मेरे पास कितना आएगा 204 is equal to six N, और जो साथ में है वो नीचे चला जाएगा, मतलब N is equal to two hundred four by six. तो इसे काट कर कितना आ रहा है, 34 आ रहा है। तो एन की वैल्यू मेरे पास कितनी आ रही है, 34। तो उसने पूछा था कि कितने डिजिट है इसमें, मतलब कितनी टर्म्स हैं, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा मेरे पास कौन से नंबर पर है ये मेरा 34। सो ए मेरे ए थर्टी फोर मेरे पास कितना है, 205 है। तो टोटल कितने हुए, टोटल टर्म is thirty four. तो ये ही पूछा है, तो ये लिखना है स्टूडेंट आपको। पंजाबी वाले लिखेंगे, ਇਸ ਅੰਕਗਣਿਤਕ ਲੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ 34 ਪਦ ਹਨ। ओके स्टूडेंट, इसी तरह हमने सम, Sum number 5 का सेकंड पार्ट निकालना है। ए वन हमारे पास 18 है, ए टू हमारे पास 15 का हाफ है और यहाँ पर ये हमें मालूम नहीं है, सो ए एन वो हमारा कितना है, माइनस का 47 है। सो डी निकालते हैं, D is equal to A two ये 15 का हाफ माइनस 18। तो इसे सॉल्व यहाँ पर कर लेते हैं सबसे पहले। ये सॉल्व कैसे होता है स्टूडेंट, तो ये कैसे सॉल्व होता है, इधर देखिए, ये 2 जो है वो मल्टीप्लाई होगा इसके साथ, ये कितना बन जाएगा 30, और जो ऊपर होता है वो प्लस हो जाता है, ऊपर जो होता है वो क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। सो प्लस वन जो नीचे है वो एक फिर लिखना होता है 2 माइनस का ये एटीन बाई वन। सो ये डी की वैल्यू आएगी हमारे पास, इसे सॉल्व करते हैं। So D is equal to thirty one by two minus का एटीन बाई वन। तो एलसीएम करते हैं, एलसीएम अब सभी को आता ही है। 31 को 1 के साथ मल्टीप्लाई, 31 माइनस एटीन को 2 से मल्टीप्लाई, तो हमारे पास आएगा थर्टी सिक्स बाई टू। तो इनको माइनस करेंगे, माइनस करने के बाद हमारे पास कितना है 5, माइनस आएगा क्योंकि छोटे से बड़ा निकाल रहे हैं। सो माइनस का फाइव बाई टू, मतलब डी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, माइनस का फाइव बाई टू आ रही है। सो ऊपर जो फॉर्मूला लिखा था वही अब दोबारा, अब मैं यहाँ पर फॉर्मूला नहीं लिखूँगा, आप लिख लेना, मैं यही लिखा हुआ ना इधर फॉर्मूला रखा लिखा हुआ है, तो मैं इसी को यहाँ पर दोबारा यूज़ करता हूँ, आप दोबारा लिखना कॉपी पर, याद रहता है ऐसे। तो ए वन हमारे पास कितना है, माइनस का forty seven is equal to A हमारे पास कितना है एटीन प्लस एन हमें मालूम नहीं, सो डी कितना है माइनस का फाइव बाई टू है। तो सॉल्व कर लेते हैं, ये 18 इधर प्लस का है तो इधर शिफ्ट करते हैं, माइनस का हो गया, सो माइनस का 18 इज इक्वल टू, अब यहाँ पर देखिए ये एक बार ऐसे कैसे लिख देते हैं, माइनस फाइव बाई टू, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, रिजल्ट क्या आ गया माइनस का sixty five is equal to, ये फिर ऐसे लिखते हैं N minus one minus five by two है। तो अब यहाँ इसको स्टूडेंट मैं नेक्स्ट पेज पे लिख रहा हूँ, तो आप अपनी कॉपी पर इसे एक बार ध्यान से लिख लेना क्योंकि नेक्स्ट पेज आपको परेशानी आएगी।
सो चलिए मैं एक बार लिख ही देता हूँ, आपको याद रहेगा। हमारे पास था माइनस का sixty five is equal to और था एन माइनस वन और माइनस का फाइव बाई टू, हाँ यही था। तो स्टूडेंट अब ध्यान से देखो, आप ऐसे सॉल्व कर लीजिए, चाहे आप जो मैं नेक्स्ट लिखने वाला हूँ वैसे सॉल्व कर लीजिए। ये जो माइनस का फाइव बाई टू है इसे मैं आगे लिख देता हूँ क्योंकि मुझे इजी रहेगा। माइनस का फाइव बाई टू और ये एन माइनस का वन ऐसे। तो अब देखिए स्टूडेंट, ये माइनस का सिक्सटी फाइव यहाँ पर, ओके, ये जो टू है इसे मैं इसे इसके साथ मल्टीप्लाई कर दूंगा, इसे टू को इसके साथ मल्टीप्लाई, तो ये मेरे पास आएगा माइनस का one thirty is equal to minus का फाइव एन माइनस का वन हो जाएगा। तो ये माइनस ये माइनस मैं कट कर देता हूँ, तो मेरे पास क्या आएगा one thirty is equal to, अब फाइव को अंदर मल्टीप्लाई, ये फाइव एन माइनस फाइव को इसके साथ मल्टीप्लाई, तो ये ओनली फाइव, ओके। तो अब मैं इसे सॉल्व कर लेता हूँ, ये माइनस का फाइव इधर जाकर प्लस का हो गया, सो एक है प्लस का five is equal to five n, तो ये कितना बन गया हमारे पास, ये बन गया one thirty five is equal to five n. So n की वैल्यू कितनी आई, one thirty five by five, तो काट कर कितना आ रहा है twenty seven. So n is equal to twenty seven. तो मतलब जो हमें सीक्वेंस गिवन है उसमें कितने एलिमेंट, एलिमेंट है हमारे पास, ट्वेंटी सेवन है। तो यहाँ पर ये जो है वो कितना आ गया, A twenty seven is equal to minus का फोर्टी सेवन। तो ये जो बात ऊपर लिखी थी हमने वो आपको फिर दोबारा लिख लें।